रेल्वे को बड़ा रजस्व माल गाडियों के माध्यम से मिलता है। उत्तरमद रेल्वे आगरा मंडल को 48 करोन 57 लाग का वनापा हुआ है। जो पिछले वर्ष की तुल्ना में काफी अधिक बताया जा रहा है। इसमें सबसे अधिक मुनाफ़ा तेल टैंकरों से मिला है। पैट्रोल्यम ट्रेनों के माध्यम से रेल्वे को बड़ा फाइदा मिलाै। पे भी काफी अच्छा प्रदर्शन हमने इस वित्य वर्ष में कर रहे हैं मई दो हजार चौबिस में आग्रा मंडल ने माल धुलाई यानि की गुड्स ट्रेंज से साड़े अर्टालिस करोर रुपे की कमाई करी है आग्रा मंडल से मुख्यता मतुरा रिफाइनरी से ऑईल जमना ब्रिज में कंटेनर से जूते एडिबल ऑईल वगेरा और बलास्ट का ट्रांस्पूटेशन पूरे देश में किया जाता है पिछले वर्ष की अपेच्छा इस वर्ष में अच्छा मुनाफरा है यही बज़े है रेलवे अन्य संसादनों को भी तलास रहा है जिससे फाइदे की रासी को और अधिक बलाया जा सके पिछले वर्ष की तुल्ला में हमने लगबग 26 प्रतिशत से भी अधिक बढ़ोतरी करी है अपने अर्निंग में और लगबग 3,15,000 टन माल को भीजा गया है हम इसी में प्रयासरत हैं आगरा मंडल में नए नए चीजों को खोजा जा रहा है जिने हम देश के अलग-अलग कोने में भेज सके इसमें हम जूते की ढुलाई पर पोटेटो, फार्मर्स के उसमें और इसके अलावा इंफ्रस्ट्रक्चर मटीरिल पर भी फोकस कर रहे हैं कि आगरा मंडल की माल ढुलाई बढ़ा सके रेलवे ने माल गारियों को संचालित करने के लिए नई टेक्नलोजी अपनाई है माल गारियां भी समय पर पहुँचें इसके लिए कई इंतिजाम किये हैं साथ ही अलग से कॉईडोर भी मनाया गया है जिससे ट्रेनें सही समय पर गंतब्बे तक पहुँचें सवारी गारियों से जहां रेलवे को फाइदा मिलता है वहीं अच्छा घषा फाइदा माल गारियों से भी रेलवे को मिलता है उत्तर मद्द रेलवे लगतार इस समय बहतर काम करता दिखाई दे रहा है आगरा बंडल ने माल भाले के माध्यम से मौटा मुनाफ़ा कमाया है दावा किया जा रहा है आने वाले समय में ये मुनाफ़ा और अधिक बढ़ने वाला है जिससे रेलवे को बड़ा फाइदा मिलेगा अपने साथी अतुल के साथ राकेश कनोजिया सी न्यूज आगरा आगरा कि सरबादी के लोग परे चैनल सी न्यूज के यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ बेल आइकान को प्रेस करना ना भूलें